नमस्कार आप देख रहे हैं वे टाइम नियूस बढ़ते हैं जार्खन की खबरों की ओर रतनलाल ने सिक्षा के प्रती जोर देते हुए कहा कि सिक्षा में वो ताकत है जिसके कारण आज देश ही नहीं पुरिविश्व के लोग बाबा साहिब के चरणों में नतमस्तक होते हैं साथ ही कहा कि समाज में व्याप्त नशापान अंधविश्वास्वा कूरीतियों से दूर रहकर अपने रहन सहन खान पान के साथ ही समाजे किस्तर को भी उचा करना है इस दोरान खलारी सुपन समाज के लोगों ने समाज के गरीब बच्चों को बहतर सिक्षा दिलाने और गरीब बेटियों की शादी में हर संभाव सहियो करने का संकल्प भी लिया कारिकरम को समाज प्रमोक असरफी राम, प्रखन धक्ष संजय राम, मासरचिव भोला राम, उपाध्धक्ष जीवन राम, अंबिका राम आदिन लोगों ने भी संबोधित करते हुए समाज को सिक्षित्वा संगठित करने पर बल दिया जारखन के सुपन समाज को हम लोग यह संदेश दे रहे हैं कि खलारी समाज 17 सालों से एक जूट है और एक जूट होकर कारिक कर रहा है मैं चाहूंगा एक बार इसके लिए जोड़ा ताली बजाएं क्योंकि हम लोग आज तक एक हैं और उमीद करता हूं कि मैं आगे अगला साल अठारवां इस था अपना दिवस भी हम लोग मिल जूल कर एक जूट होकर बनाएंगे जैसे वर्सों से मनाते आ रहे हैं कि साथियों जैसे हमारे गार्जियन श्री अमिका राम जी में कहा कि अभी अजादी कर वर्स不會 हूने के बाद भी हमारा समाज पिषडा है यए बात सच मुछ बिलकल सत्तव है के हरीजन में दलित में और भी जाती के लोग हैं जैसे दुसाद हो गया चमार हो गया और भी लोग है वो लोग तो बहुत आगे चले गए लेकिन हम लोग दिन पर दिन और पीछे होते जाने हैं उसका मुख्य कारण क्या है मुख्य कारण दो कारण है पहला है कि हम अपने समाज को सिक्षित नहीं कर पा रहे हैं सिक्षा के प्रती हमारा रुजहान बिल्कुल नहीं है हमारे 99% बच्चे लोग स्कूल का मुझ नहीं देखते हैं उनका जो स्कूल जाते भी हैं तो चौथा पंचवा पढ़ने के बाद वह वापस उसके बाद उनक सिक्षित नहीं होंगे और सिक्षा को नहीं आगे हमारा पास कुछ नहीं हमारे पास ना पुंजी है ना पैर्वी है ना किसी तरह का कोई साधन नहीं है हमारा सिर्फ एक साथ जो बाबा साहब ने हमको देख गया है आरक्षन है एक सिक्षा का अधिकार है अगर हम सिक्षा क को अपनाते हैं और सिक्षा को आगे लेकर चलते हैं तो सिक्षा में वो बल है कि हम बड़े-बड़े महारती के तरह आगे बढ़ सकते हैं विड़ाम नियूस के लिए खलारी से मनुच परसाथ की रिपोर्ट